हालो स्टूडल्स वेलकम बाक कैसे हो बच्चो एक दाव मझे में न चलो आज हम लोग क्या स्टोरी करेंगे हम लोग आज करने वाले हैं आपका सिक्स फॉर्थ चेप्टर सिक्स्टेंडर का फॉर्ट चेप्टर तो यह फॉर्ट चेप्टर के इस बारे में इट्स अबॉट डिजास्टर चलो अपने बुक्स ओपन कर लो फटा फट तो आपको पता चलेगा यह डिजास्टर क्या होते हैं एन हीरर वी नीड टू मैनेज डिजास्टर अब यह डिजास्टर को मैनेज कैसे करें ओके चलो तो हीर माइन नेम इस प्रमूद भोज और मैं आपके साथ यह सिक्स टेंडर के साइन्स के टॉपिक्स डिसकस करूंगा ओके चलो तो यह मेरा इंट्रोड़क्शन भी हो गया है ना वाट अबाउट डिजास्टर्स यह डिजास्टर्स होते क्या है सिंपल तिंग कि कोई भी चीज और अन प्रेडिक्टेबल चीज अचानक हो जाती है तो वो हमारे लिए डिजास्टर होता है अब जब यह डिजास्टर पूरी कम्यूनिटी के साथ हो रहा है मेंस पूरी सोसाइटी के साथ हो रहा है स्टेट के साथ हो रहा है या पर्टिकुलर एरिया के साथ हो रहा है तो इसका जो इंटेंसिटी होती है क्या होती है हो गया या उसके फैमिली के रिलेटेड हो गया बट वेन देर इस अर्थ वेक अर्थ वेक इस नैच्छिरल चीज यह एक नैच्छिरल इवेंट होता है और जो बहुत सारे लोगों के लाइफ के उपर अफेक्ट करता है यहां पे लॉस आफ प्रॉपर्टी लॉस आफ इन चीजे यहां पर होने वाले नेक्स्ट अफ्टर इस डिजास्टर देर आर अल्सो सम एडवर्स इफेक्ट्स उसके बाद भी बहुत सारे डवर्स इफेक्ट्स होते हैं चलो मैं अपनी एक स्टोरी बताता हूं मैं जब पढ़ाई कर रहा था मेंस कॉलेज में था उस टा लोग जो स्टूर इंष वो सारे री में पढ़ने जाते थे क्योंकि हमारे घर पे बहुत स्टा घर होता था तो वह वहां पर एक लाइब्रायरी होती ती जहां पर हम लोग पढ़ने जाते थे अब जब हम लोग वहां पर पढ़ने जाते थे तो वहां पर लाइबररी में अपने देखा होगा study libraries होती है जहां पर बच्चे आके पढ़ते हैं बट वहां पर कोई शोर नहीं होता है कुछ नहीं कुछ नहीं शान्ती से अपना अपना पढ़ाई करते हैं यहां पर मुझे जब किसी दोस्त को कोई भी सिगनल देना है कि बबाबा मैं बाहर जा रहा हूं या मुझे रुकना है या मुझे घर पर जाना है तो यहां पर मैं उसे कोई भी इशारा वेगरे नहीं कर सकता लैब में वो बहुत स्ट्रिक्ट होता है ओके तो वहां पर एक इंस्ट्रक्टर होता है जो वो सब देखती रहता है कि बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं या टाइम पास तो यहां पर क्या हुआ कि हम लोग एक निशानी करते थे क्या कि हमारे पास एक पेन था ना सबके पास एक एक पेन होता है उस पेन को हम अपने डेक्स के उपर खड़ा रखते थे क्या रखते थे खड़ा रहता था तो जिसका फ्लैट सर्फेस होता है ऐसे पेन इजी ली स्टैंड हो जाते तो उसे हम लोग इस तरह से स्टैंड रखते थे है ओके और जब हमें वहाँ से निकलना है ओके अभी बहुत कंडल आ गया तो हम लोग ग्रूप में ही जाते थे ग्रूप में आते थे तो उस पेन को हम लोग डाउन कर देते थे तो जो दुसरा बच्चा देखते था मेरे जो फ्रेंड देखते थे तो उनको पता चल जाता कि अभी यह थक गया है अभी इसे जाना है तो बाकी लोग भी अपने जो टॉपिक्स थे वो कंप्लीट कर लेते थे और फिर हम लोग साथ में निकलते थे बाकी लोग भी अपने पेन अपने इसाप से डाउन करते थे तो उस तरह से हमारा कम्यूनिकेशन चलता था अब यहां क्या हुआ हम लोग बैठे पढ़ाई कर रहे सब्सक्राइब करते वक्त हमारा ढेक्स था राव थोड़ा हिला और मेरा प्रडेर जो स्टेंडिंग था वो गिर गया है जो मेरे सारे दोस्ते ना उनके भी पेन गिरिये और उसके बाद बहुत टेमर क्रियेट वाबनेंज शेकिंग होने लगा हमारे उपर जो फैन होता है वो भी हिल रहा है ट्यूब लाइट्स तभी हमारे यहां पर बहुत हाइट होती थी तो वो हैंग में होती थी टूबलाइट्स क्या होती थी हैंगिंग में होती थी तो वो भी मूव हो रही थी तभी हमारे इंस्ट्रक्टर ने डारेक हमें चिल्लाया वो कि बेंच के नीचे बैठ जाओ क्या हुआ बेंच के नीचे बेड़ जाओ मिस हम जहां पर बैटे दे उसके बेंच के डेक्स के नीचे बेड़ जाओ हम लोग तुरंट सब उपर ही था हम लोग नीचे जाके बेड़ के हमें पहला समझ में नहीं आ रहा था कि यह एक्चुली हुआ क्या कम से कम अप्रोक्सिमेट यह एक मिनिट दक चला शेकिंग फिर रुख गया उस रुखने के बाद भी वह इंस्ट्रक्टर जो भी हम लोग बच्चे उठने की कोशिश कर रहे थे तो उसने कहा कि नो डोंट मुव तो मुव मत करूं कि अफ्तर 2-3 मिनिटalay के बाद माद फीर एक जटका आया आफ्टर 23 मिनिट के बाद और और जटका आया जो फिर से शेकिंग होने लगा और वह बहुत छोटा था वह टाइमिग उसका बहुत फ्रक्षन में यह टाइमिंग अडा मीनस एक्यंग जयारी थर्टी सेकेंड का वो थर्टी सेकेंड के शेकिंग था और वो रुख गया और उसके बाद थोड़ी देर के बाद इंस्ट्रक्टर ने कहा चलो कम आउट तो हम लोग बाहर आ गए पहले उसने सब चेक किया कुछ गीरा तो नहीं कुछ शेल्प से बुक्ती वो नीचे गीर गई थी अब हमें उन्होंने कहा कि अगर आपको घर पे जाना है क्योंकि हम लोग डर गए थे कि actually यह हुआ क्या तो उन्होंने बताए कि this is a earthquake अब यह earthquake कहां पे हुआ कैसे हुआ क्यों हुआ यह पता नहीं था यह पता नहीं था तो दिन में earthquake मैंने जो महसूस किया था वो वो था जो हुआ था भूज में मैं रहता हूं मुंबई में जो गुजरात में था वहां पे वो अर्थविक हुआ था और उसकी जो लेहर थी वो पूरे महाराश्य तक इवन दिल्ली तक पहुंच गे थी means जो अर्थविक होता है उसकी जो intensity में जहां पे focus epicenter होता है वहां से वो बहुत दूर तक फैलता है ओके यह हम लोग ने उस टाइम पे यह देखा था उससे पहले मैंने 93 के आसपास जब मैं आ जस्ट टेंथ पास आउट हो गया था और टेंथ का यह दिया था और मैं तभी इसमें था college में था उस टाइम पे तो रात में हुआ था रात में अप्रोक्सिमेट यह एक देड़ बजे के आसपास हुआ था उस टाइम पे हमारे उपर जो भी fan था हमारे उपर एक कबूर था जैसे था वो शेल्प में काच लगी थी क्या थी काच वो रात में हिलने लगी शेक होने लगी बहुत आवाज हो रहा था वो शेकिंग का बहुत आवाज हो रहा था मैं उड़ गया देखा हिल रहा है उसी में मैंने अपनी खिड़की में से बाहर देखा क्या हो रहा है एक्चुली देखा तो सामने की बिल्डिंग एक वेव की तरह हिल रही थी मेरे अपोजिट बिल्डिंग वेव की तरह हिल रही थी सब जगे पर लाइट्स चालू हो गई थी सब लोग भाग रहते अब भागने का कोई ये नहीं था मैं गया चद्दर लेके सो गया क्योंकि मैं बहुत डर गया था उस टाइम पर मैं बहुत डर गया था अब यहां पर उस रूम में में अकेला सोय था और यहां पर कोई नहीं था उस तिन घर पे अब यह जो शेकिंग था वो मेरी लिए बहुत था और यह हुआ था लातूर में तभी का हुआ था महाराष्ट के लातूर में यह भुकम्प हुआ था और यह इतना बड़ा था कि उसकी वेवज ओशन तक मिन्स अरेबियन सी तक पहुँच चुकी थी तो उसमें भी लहरे उटी थी बिक्कॉज ओफ देश डिजासर दिसेज अर्थवेग यह अर्थवेग था ओके अब टू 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 टूजन फोर में एक भुक अर्थवेग हुआ था जो हमसे बहुत दूर था इसके एपी सेंटर जापान के पास था जिसकी वेवस हम तक इंडिया तक बहुत माहिनूट वो पता भी नहीं चला था वो एकचली पता ही नहीं चला क्योंकि हम लोग ट्रेवलिंग में थे और कहीं जा रहे थे तो उसमें हमें पता ही नहीं चला कि एक्चली हो गया त्वी पे निउस आने लगि यहां पे हुआ अंड देन इट स्टार्ट दर यह सुबह सुबह हुआ था और अप्रोक्सिमेट चार से पांच घंटे के बाद ही सुनामी स्टार्ट हो गई कहां पे जापान में जापान में जो सुनामी क्रियेट हुई थी जैट इस वेवस क्रियेट होई थी समुद्र में ये ओशन की लहरे तिल द फिलिपिन्स ऑस्ट्रेलिया और कुछ लहरों ने अंदमान निकोबार आइलेंड तक ट्रेवल किया था इतने दूर तक इन्होंने ट्रेवल किया था और वहां तक वो लहरे आ गई थी पर यहां तक हमें उतना वो इंटेंसिटी महसूस नहीं हुई बच्चापान में उसकी इंटेंसिटी बहुत थी यह अप्रॉक्सिमेट नाइन पॉइंट टू का रिटर स्केल का अर्थ वेकता तो यह होगे डेजास्टर जो प्रेडिक्टी नहीं किये जाते है वो हम लोग कितना भी यह करो हमें प्रेडिक्शन कर नहीं सकते यह कहां पे हो रहे इंटरनल ग्राउंड यह अर्थ के अंदर हो रहे तो उसको प्रेडिक्शन नहीं हो रहे दूसरे होते हैं डिजास्टर्स लाइक स्ट्रॉम् थंडर्स्ट्रॉम्स, बाड आती है, ड्रॉट होता है, तो यह सारे डिजास्टर्स होता है, और चिस वज़े से यूर लाइफ यह अन इवन हो जाती है, means जो रेगुलर चल रहा है, उसमें चेंजेस आ जाते हैं, तो यह हमारे लिए डिजास्टर्स होता है, डिजास्टर्स क्यों होगा, because it will change your pattern of life, लाइफ का पैटर्न वो चेंज कर देंगे, तो यह सारी चीज़े हमें कुछ ना कुछ बताते हैं, that is, nature is a king, हमारे अजुब जुब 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 नेचर है न, यही king है, जिसे हम human beings को लगता हम इसे control कर रहे हैं, no, कुछ जगह पे वो खुद को आपके हवाले कर देते हैं, पर जब यह उनके हाथ में चला जाता है, तब वो कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि उसकी ताकत बहुत बढ़ी होते हैं, तो यही disasters क्या करते हैं, बहुत सारे, means मैंने जो दो अर्थवेक देखे, उसमें इतनी तबाई देखी, means टीवी पे, न्यूस पेपर में यह जो पिच्चर्स आते थे, तबी न्यूस पेपर थे, तो न्यूस पेपर में जो पिच्चर्स आते थे, वो बहुत ही डरावने थे, कि बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स घर, कितने लोग, जानवर, अपनी लाइफ खो दिया, that is, they are died, तो यह बहुत, कितने लोग, means ऐसे भी होते कि, जिसके कोई भी सिर्फ घर में एक बच्चा-बच्चा है, बाकि सारे लोग मर गए, एक बच्चा-बच्चा, अभी इस यह दो मेने के, तीन मेने के बच्चे क बच्चाने की कोशिश में सारे लोग मर गए, वो तो बच्च गया, अभी यह दो मेना, तीन मेने का बच्चा करेगा, क्या, तो this is a disaster, यह लाइफ के लिए बहुत बड़ा disaster होता है, और इसे control नहीं किया सकता, but it can be, we can be safe from this disaster, जैसे मैंने बता है, कि हमारे instructor ने तुरंथ order दिया, वो चिलाया जोर से, decks के नीचे बेट जाओ, means जो benches थे हमारे बेटने के उसके नीचे बेट जाओ, जब मैंने उसके बारे में पड़ा, तो this is a first precaution था, जब disaster या कुछ भी होता है, तो उपर से गिरने वाली चीज़े सबसे ज़्यादा होती है, हमारे उपर light, fans व गर वो गिर जाए, तो क्या होगा, तो पहले ही हमारे सर पे आकर injury हो जाएगी, तो इसी को बच्चाने के लिए, इससे बच्चने के लिए, हमें उसने decks के नीचे जाने को कहा, जो मजबूत होते हैं, और उसे hold कर सकते हैं, बराबर पर भगवान की दयाती, ऐसे कुछ भी न बैठे नहीं थे, वो कशेलफ डिफरेंट होता है, और ये हम लोग जो बैठते थे वो डिफरेंट होता था, कुछ कबोड से जो बीच में जो ब्राड होते थे, वो थोड़े हिलके, थोड़े तेड़े दूसरे कबोड के उपर, मिन्स दिवार के उपर, वो तेड़े गीर होय थे, बस बाकी कुछ डेमेज यहां पर हुआ नहीं, तो हम लोग यहां पर मैंने वो एक्सपीरियल्स किया था, यह डिजास्टर, यह डिजास्टर, चलो, अभी मैंने आपको एक माइंड सेट दे दिया, डिजास्टर कितने खतरनाक हो सकते, बराबर आपको माइंड चलते हैं कि डिजास्टर को मैंनेज करना क्यों जरूरी है, तो यहां पर देखिये, here is a building cracks हो रही है, बहुत सारे buildings होती है, जो मुंबई में भी बहुत सारे जो new incidents होए, तो जहां पर buildings बहुत पूरानी हो जाती है, या कोई tremors है, या कुछ भी चीजों से, वो क्या हो जाती है, crack के वज़े से गिर जाते हैं, या earthquake, और्थवेक के वज़े से, sudden shaking, क्या होती है, shaking होती है, और यह shaking के वज़े से गिर जाएंगे, here is a picture of drought, क्या है, drought, सूखा पढ़ गया है, sun दिख रहा है न, ओके, sun, power खीच रहा है, vaporization होता है, हम लोग ने science पर पढ़ा है, vaporization हो रहा है, तो यहाँ पेड़ भी सुख गए है, and even land also, इसका उल्टा यहाँ पर हो गया, यहाँ पर पानी इतना बढ़ गया, कि इस बंदे को घर की छट पर जाके बेटा, ओके, तो इतना सब फ्लोट हो जाता है, that is, flood, इससे क्या कहेंगे, flood कहेंगे, next, it is a fire, this fire, fire की reasons different, different होते हैं, fire की reasons बहुत different, different हो सकते हैं, but, effect same होगा, loss of property and life, it's a strong, दूसरा क्या ही है, strong है, अब यह strong क्या होगा, because of the wind flow, wind flow में क्या होता है, कि here, they make the low pressure build, यहां पर कहीं पर low pressure build create हो गया, and here, wind start flowing towards that direction, and because of that flowing, it's make the strong, यह strong create करेगी, okay, next, it is a volcanic eruption, volcanic eruption, जो अर्थ के अंदर मैगमा है, जो उबल रहा है, यह लावा है, वो प्रेशर से, फिशर से बाहर आजाता है, अभी भी एक थोड़े दिनों पहले, means, approximate 15 days before, there is a Italy, Italy में, Italy यह active volcano है, जो फ्लो हो रहा था, and approximate वहां के 3 लाख, approximate 3 लाख पीपल्स को, गवर्मेंट को वहां से उनको शिफ्ट करना पड़ा, 3 लाख पीपल्स को, गवर्मेंट को शिफ्ट करना पड़ा, even, यहां पर प्रॉपर्टी लॉस वेगेरे हुआ, वो डिफ्रेंट, even, there is a black smoke, एक smoke क्रियेट होगा है, पूरे एरिया के उपर, तो यह डिजस्टर और भी जहरिला हो जाता है, that is because of the smoke, अब यह smoke क्रियेट होगा, प्लस बारिश भी चालो हो जाएगी, smoke और बारिश, इस वो जैसे वो नीचा जाएगा, और कभी-कभी, यह जो एश होती है, यह जो बाहर आ रही है, राख है, वो इतनी गरम होती है, कि इसका temperature, as per this volcano के, means इस लावा के temperature जितना हो जाता है, तो जिसको सिर्फ हमारे skin को touch करते ही, हम burn हो जाएगे, तो इतना वो temperature हेवी होता है, तो यह भी एक disaster होता है, जिसको हम लोग predict नहीं कर पाते हैं, अब prediction कहां पे हो रहा है, कि this is, यह prediction कर सकते हैं, with the data, जो metrological department है, वो इनको predict कर लेगा, then इसको predict कर सकते हैं, because यह accidents होंगी, बहुत भार तो accidents के वज़े से ही आग लगती है, storms को predict किया जा सकता है, metrological department can give the information about the storms, but, earthquake and volcanic eruptions को हम लोग नहीं predict कर पाते हैं, क्योंकि हमारे पास उतना data नहीं है, कि हम इसे predict कर पाएं कि यहां तक हो सकता है, only we know the volcanic or earthquake point area, earthquake पोन एरिया हमें पता है, कि कहां कहां पर earthquake हो सकता है, तो वो area पता है, but कभी होगा, होगा या नहीं होगा, यह हमें पता नहीं है, और इनके बीच का जो distance होता है ना, means एक बार earthquake होने के बाद दूसरी बार earthquake, यह तुरंत नहीं होने होला, यह approximate कभी-कभी 10, 10, 20, 20 years लगते हैं, उसके बाद वो कभी तो होगा, तो इस वज़े से यह data हमें नहीं मिलता, और because of that, we can't predict a perfect timing or place, and that's why it is a very disastrous, इसी वज़े से यहां पर सबसे ज़्यादा damage create होता है, ओके चलो, तो here some events and your experience, तो मैंने यह experience किया है, यह अर्थवेक का जो experience है, वो मैंने किया है, drought का experience, जब मैं बहुत छोटा था, यह किया हुआ है, तो यह दोनो experience मैं कर चुका हूँ, बागी flood यह experience हमने किया नहीं है, तो मुझे उसकी intensity experience से पता नहीं, तो बट यह experience हमें perfectly पता है, चलो, disaster, in 1993, many people dies to the earthquake in Kilari Latur district, यह 93 की बात है, तो Kilari Latur district, वो भी मुंबई में जो मैंने पता है था, रात में हुआ था, यह night में हुआ था, even today मुंबई is a memory of 2005, is a people lost life of the lurch and the heavy rain, ओके, yes, यह flood का भी मैंने देख लिया था, that is मुंबई में 2005 में बहुत बाड आ गई थे, means यह approximate 10 hours में ही, 10 hours में 900 mm से उपर बारिश हो गई थे, और यह बारिश के वज़े से, यहां पर water blockage हो गए, क्या हो गए, water blockage, और पूरी train, car, साब रुख गए, रेवड के उपर बहुत सारे डिजर से, बहुत सारे लोगों के घर में पानी घुज गया था, बहुत सारे लोगों के बीच घर में पानी घुज गया था, उस टाइम पर मेरे एक relative से, मेरे भाई था, जो एक जग़ पर फसा था, उसकी family के साथ, और वो जहां पर थे, वहां पर बहुत पानी भरने लगा था, तो उस टाइम पर मुझे, मेंसेज आया कि फोन आया कि भाईया मैं यहां पर फसा हूँ, उस टाइम पर मैं बाहर निकला था, तबी मैं अपनी गाड़ी लेके बाहर निकला, देखा पानी बहुत है, उसी से ही गाड़ी को, गाड़ी उसी पानी में से मैं दोड़ा के लेके गया, उनको घर पे लेकिए आया और वापस आने के बाद फिर मेरी गाड़ी बंद हो गई तो मेरी वह गाड़ी चेतक का काम किया था उसने कि उसने उस डिजास्टर में मुझे लेके गई मेरे भाई और मेरे फैमिली को वापस लेकिए आई, हम लोग घर पे आके सुरुक्षित मेरे घर पे आके वो सेफ हो गए बट उसके बाद दूसरा दिन जब मैं गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ तो गाड़ी चालूई नहीं हो रही क्यों? वेकाज उसके गाड़ी के अंदर इंजिन तक पानी घुज गया था क्या हो गया था? पानी घुज गया था तो उसके बाद जो गाड़ी ने मेंटेनस निकला वो बहुत बड़ा था क्योंकि इंजिन तक पानी चला गया था तो ये सारी चीजे क्या देती है हमें? हमें एक माइंड सेट मिल गया है मुझे एक experience मिल गया है कि ये flood में भी क्या होत सकता है? कि हम लोग अपने लोगों को बचाने के लिए बहुत कोशिश करते हैं और उसमें कभी-कभी हम अपनी खुद की जान की परवा भी नहीं करते हैं इवन अभी भी बहुत सारे जगह पे उत्तरा खंड जो हिमालेन के हिमालेन माउंटन के नीचे के साइड में तो यहाँ पे जब बारिश होती ना मानसुन इंडिया में मानसुन रिजन जब रिटन मुरता है ना रिटन जाने के लिए तभी वहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है वहां पे सबसे ज़्यादा बारिश होते हैं बिकॉस क्लामेट चीज हो रहा है और इस वजह से यहां पे बारिश and cloud bursting cloud bursting होता है तो यह बारिश के वजह से वहां पे हर साल मेंज हर एक-दो साल में वहां पे लड़ आता ही है और वहां की रिवर्स बहुत बड़ी और बहुत खतरना का है वो पूरी की पूरी जो इस साइड में जितने गाव है ना उनको भी बहा के लेके जाते इतने फोर्स में पानी होता है तो यह भी डिजास्टर है दिस इस अमालिन विलेज इन पूरे पूरे में लृइंग पारश हो रही है और बारिष होते होते जो पाहण की मिट्टी रोती है विक लफ हमारे जो ऐमिशन्स होते है कि यूमन बींग्स कैम Chaos मुझे ऐसा करना है वैसा करना हम लोग जो नेचर क्वाफल अधल्य होता है णा partnership हें उसको चेंज करते नेचर का setup change कर देते but precautions नहीं लेते setup change कर दिया पर उससे बचने का precautions हम लोग नहीं लेते और इसमें मिट्टी पूरी धिली हो गई थी गीली हो गई और ये flow हो गई पूरे एक गाव के उपर और गाव में जितने भी लोग थे जितने भी लोग थे वो सारे रात में ही उसमें दब गए गाव में जितने भी घर थे ये पहाड़ों में गाव था तो ये उपर से जो मिट्टी आ गई वो पूरी उसमें दब गई तो ये दब गई एक भी आत्मी उसमें बचा नहीं पूरा का पूरा गाव उसके नीचे डब गया, तो ये था मालीन विलेज, तो पूरा किचड वेगेरे हो गया था, ये 2015 में हो था, people is died due to the floated and causes the heavy rain, तो what is a disaster, a sudden event cause large scale damage of life, suddenly wait, कोई भी चीज अचानक हो जाती है, हमें पता नहीं है, तो non-predictable, वो क्या हो गई, non-predictable, तो ये क्या हुआ, that is damage of life, तो life damage हो गई, second property and social aspects of nation and society, तो ये भी सब कुछ damage हो गया, means वहाँ पर आज भी कोई भी घर बनाने को नहीं जाता है, क्यों, because यहाँ पर जो damage हुआ है, उसकी यादे उसमें जुड़ी हुए है, ओके, तो ये यादे होती है, हमारे साथ मैंने जब आपके साथ जो यादे शेर की, आज भी मेरे साथ वह यादे अभी भी है, कि उस टाइम पर मैंने क्या क्या किया था, और उस टाइम पर मैं किस तरह से बचके निकला था, तो वैसे मुंबई में अभी तक इतना बड़ा disaster ऐसे हुआ नहीं, मुंबई में सिर्फ होते हैं, तो क्या होते हैं, disaster like bomb blast, terrorist attacks, यह सबसे ज़्यादा होते हैं, बट यहां के people से से कि उसे दो दिन में भूला देते हैं, काम पे चलो, ओके, the work is must, हमें काम ज़रूर यह है, चलो, how and why do the following disaster occurs, क्यों होते हैं, तो पहला आगया flood, rain के वज़े से, दूसरा आगया earthquake, lightning, volcanic eruptions, यह भी natural है, forest fire, natural होता है, कभी-कभी man-made हो सकता है, but most natural, क्योंकि सबर में temperature बढ़ चुका है, and friction of a branches, branches में friction होता है, एक चिंगारी, एक चिंगारी सिर्फ, उस सूखी हुई घास में पड़ते ही, वो जलने लगती है, increase the risk due to the high density of population, high density of population, जितना density population ज़्यादा होगा, उतना ही damage सबसे बढ़ा होता है, सबसे बढ़ा होगा, damage उतना ही बहुत severe हो जाएगा, then rampant and the irregular construction, कहीं बेभी कुछ भी बनाए जा रहा है, जैसे मेरे मालिन के बारे में बता है, कि हम लोग अपने घर बनाने का, farmhouse बनाने का, ये करने का, वो बहुत बड़े सपने होते, but यहाँ पे nature के साथ हम लोग खेलते हैं, तो यहाँ पे problems create होते, ecological imbalance, balance change हो गया, then terrorism, rights, crime, bomb blast, ये सारी चीज़े मैंने तो experience कर लिये, terrorism देखा हुआ है, bomb blast देखा हुआ है, rights, हिंदू, मुस्लिम, rights बुंबई में बहुत दंगे होए थे, तो उसमें भी हम लोग देख चुकें ये सब कुछ, तो ये सारी चीज़े न, ये इतनी भायान होते हैं, जो humanity है न, humanity, जो उसको हम लोग तोड़ देते हैं, humanity को तोड़ देते हैं, actually, यहाँ पे disaster ऐसा कुछ नहीं, this is a manmade disaster, ये manmade disaster होता है, कुछ लोग अपने फाइदे के लिए कई लोगों को बरबात कर देते, ये यहाँ पे है, ओके, next, disaster are two main kinds, manmade and natural, तो मुझे यहाँ पे क्या मिला, कुछ disasters manmade होते हैं, और कुछ disasters natural है, तो manmade और natural, इसमें फोरग क्या होगा, manmade disasters, it is because of the human intervention in the nature, nature के nature में हम लोग जो भी intervention कर रहे हैं, मिन्स क्या हो कर रहे हैं, उसको change करने की कोशिश कर रहे हैं ये सोजे से होगा, और जो natural होगा, this is because of the nature, nature में कुछ events होंगे और इस होजे से वो create होता है, जैसे simple thing एक acid rain होती है, acid rain, acid rain होती क्यों है, तो this is because of the pollution, जब pollution level बढ़ गया, तो acid rain होती है, अब यह pollution किसने create किया, man-made है, pollution created man-made, और इसका reaction हो गया, acid rain जो natural है, यह acid rain क्या damage करता है, soil को damage करेगा, अपने घरों को damage कर देता है, तो यह बहुत harmful होता है, तो यहाँ पर मुझे मिल गए दो चीज़े, man-made and natural disasters, तो mostly earthquake यह natural होता है, earthquake हम लोग create नहीं कर सकते, हाँ, सिर्फ earthquake में हम लोग एक vibration create करते हैं, US ने सबसे पहले यह किया था, चलो, तो अभी next page पे आगे, next page पे क्या देखेंगे, how and why do following disaster occur, why did the following disaster occur, यह disaster होते हैं, बराबर, but why did, यह क्यों हो रहें, ओके, यह क्यों हो रहें, this is important, अब जब उसे मुझे उसका reason पता चलेगा, तभी we can control these disasters, we can control these disasters, ओके, तो here flood due to heavy rain, flood हो रहा है, तो यह flood क्या होगा, because of heavy rain, पानी बहुत आ गया, तो flood हो गया, जैसे एक example था, there is a Mumbai में 2005 में, बहुत सारे water blockage हो गये थे, और approximate 900 to 950 mm तक बारिश हो गई थी, within 10 hours में, तो यह इतनी बारिश यहाँ पे हो गई थी, 10 घंटे में, तो यह water block हो जाएगा, तो यह flood, earthquake, lightning and volcanic eruption, earthquake, lightning, volcanic eruption, these are, these disasters, और यह जो events है न, यह हमारे control में नहीं है, यह हमारे control में नहीं है, जो हमारे control में है, वो से हम लोग control कर पाएंगे, but these are not our control, यह हमारे control में नहीं होंगे, तो यहाँ पे क्या हुआ, that is, this is a natural disaster, इसे हम लोग natural disaster में ले सकते हैं, lightning है, volcanic eruptions है, all these things, next, forest fire, तो forest fire, यह man-made भी होती है, and also a natural, यह natural भी होती है, दोनों चीजों में यह forest fire आ जाती है, next, increase the risk due to the high density of population, यहाँ पे जब भी disaster होता है, disaster होगा, on that time, there is increase of the population, population के increasing के वज़े से, और the density of population के वज़े से, that disaster यह और horrible हो जाता है, क्या हो जाता है, बहुत dangerous हो जाता है, okay, then the rampant and the irregular construction, कहीं पे भी हम लोग घर बना देते, जहाँ पे flood line है, river की flood line होती है, आपको पता होगा कि river की flood line होती है, और इस flood line में हम लोग घर बना दे रहे हैं, आपके, अब यह river की flood line और उसमें अगर घर बना रहे हैं, तो क्या होगा, फ्लाड में तो हम लोग बहने वाले हैं, आपके, तो यह हमारे वज़े से हो रहे हैं, नदी का कोई, उस river का कोई कसूर नहीं, वो तो अपने flood line में जा रही है, बट हमारे वज़े से हम मुसीबत में आ जाते हैं, ecological imbalance, ecological हमारे यहां पे जो ecology, ecology means क्या होता है, हमारे जो habitat है, जहां पे हम लोग रहते हैं, तो वहां पे कुछ changes कर रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, changes हो रहे हैं, and because of that, because of that, the incidents happen, इसी वज़े से यह incidents होते हैं, next is a terrorism right and crime, यह rights, terrorism, यह मुंबई में, जहां पे मैं रहता हूं, यहां पे तो कोई इतना tension नहीं होता है, rights होते रहते हैं, Hindu, Muslim से एक हिसाई, यह सारे जो चीज़े हैं न, this is created by the human being, किसी एक human being के फाइदे के लिए बहुत सारे लोग लड़ते हैं, और इसमें innocent लोग मारे जाते हैं, innocent लोग, यहां पे मारे जाएंगे, यह वो damage हो जाते हैं, तो this is rights, terrorism वो भी है, तो यह सारी चीज़े होते हैं, here we are, इसको हम divide करेंगे, we can divide these events in a man-made and a natural, man-made and natural में इसे divide कर सकते हैं, ओके, अब यह man-made और natural में डिज़े डिवाइड करेंगे, तो आपको पता है कि man-made कुण सी है, तो यहां पे flood due to heavy rain, तो यह दोनों में भी आ सकता है, because of the human intervention, flood create होता है, ओके, and heavy rain, it is a man-made, earthquake eruptions, volcanic eruption, it's a natural, forest fire, natural as well as man-made, increasing risk, जो population है, man-made, irregular construction, कौन कर रहा है, man-made, ecological imbalance, because of the changes, it's a man-made भी हो सकता है, और natural भी हो सकता है, and last is a terrorism rights and crimes, bomb blast वेगेरे, यह सारे man-made है, means, here, you know, the different, जो भी disasters हो रहे, उसमें बहुत कम disasters, यह natural है, सबसे ज़्यादा तो हम ही अपने दुश्मन बने हुए है, that is, man-made disasters, तो man-made disasters ही आ गहे, what is the definition, that is, disaster are of two main kinds, that is, man-made and natural, तो, अब हम लोग ने इसे divide कर दिया, disaster देख लिए, फिर उसको divide कर दिया, in man-made and natural, now, here is a earthquake, तो पहला हमें मिल गया earthquake, जैसे मैंने आपको stories बताई थी, कि यह earthquake के वज़े से क्या-क्या हुआ था, तो बहुत सारे, earthquake क्या होता है, एक simple thing है, समझ लो, दो decks से, क्या पकड़, या दो books ले लो, दो books को पास-पास रख दो, ओके, आब ये दोनों books के उपर, दो pen खड़े करो, pen means क्या होंगे, this is a buildings, क्या हो गई, buildings, जब तक ये दोनों books move नहीं हो रहे, तब तक, ये buildings खड़ी है, yes, यहाँ पर कोई moment नहीं, अब एक book को धीरे से move करो, एकदम slight move करो, building start the shaking, क्या होगी, shake होगी, और दूसरी भी shake होगी, क्यों, एक book हिलाया, बट दूसरी book क्यों, because they are connected, and here they create the friction, इसने क्या कर दिया, एक book ने, दूसरे book के साथ friction कर दिया, and because of this friction, create the energy, and that is, create the vibration, यह vibration create करते हैं, and this is earthquake, अब यह vibration बहुत बड़ा होता है, book का vibration बहुत छोटा होगा, but earth में जो vibrations create होते हैं, वो बहुत बड़े होते हैं, here, earthquake का main reason है, there is a plate, यहाँ पे जो earthquake, earth है, यह जो कुछ seven plates में divide की गई है, और यह plates हमेशा एक दूसरे को friction करती है, क्या करती है, friction करती है, and because of these things, इस events के वज़े से, most of the things, ecological things होते, कुछ जगह पे खाई बन जाती है, trench बनते, कुछ जगह पे पहाड क्रियेट होते, fold mountains, okay, तो you know the young fold mountain, young fold mountain को ने, सबसे young mountain को ने, it's our Himalayan mountain, Himalayan mountain यह young fold mountain बाना जाता है, क्यों, because यह अभी भी थोड़ा-थोड़ा बढ़ रहा है, थोड़ा-थोड़ा बढ़ रहा है, because of Himalayan mountain के बीच में से, एक plate आती है, जो Indian continent को, उसने Asian continent के साथ joint किया है, ओके, तो यह एक plate होते हैं, यहाँ पे earthquake होता है, next, moment is the interior of the earth, release tremendous amount of energy, कुछ moment हुई, वहाँ पे, क्या हो गया, energy create हुई, this causes seismic waves, इसे क्या कहेंगे, seismic waves, this is your vibrations create होते हैं, जो energy के वज़े से vibrations create हुए, उसे हम लोग seismic waves कहते हैं, leading to the moment of earth surface, like tremor, shaking and cracking, cracking कहां पे आएगा, earth पे, simple thing है, आपने, दूद देखा है, दूद, दूद की मलाई होती है, okay, अब यह दूद की मलाई में, मलाई लगी हो है, उपर और दूद गरम करके मलाई आती है, अब दूद को थोड़ा हिलाओ, क्या होता है, वो मलाई तूट जाती है, yes, यह तूटती है, means cracking आती है, same time पे shaking हो रहा है, same time पे, इसी में waves create हो रही है, यह इस तरह से काम कर रहा है, तो यह seismic waves होती है, यह actually क्या होती है, vibrations, एक energy create होई, और यह energy need to release, वो release होना चाहती है, अब यह energy कहां पे create हो गई है, energy created in a deep underground, तो यह उससे बाहर आना चाहती है, तो here, it's a cracks create होंगे, और उसी से वो energy release होगी, ओके, तो यह हमें यहां पे मिल गया, such vibrations on earthquake, is the earth crust, is known as a earthquake, उसे earthquake कहेंगे, it is believe that besides other causes, अभी इसके पीछे causes क्या है, that is a man-made causes, like mining, पहला causes क्या गया, mining, construction of big dams, construction of big dams, big dams के वज़े से कैसे होगा, तो simple thing है, big dams में हम लोग water को block करते, in a particular area, water को block किया जाएगा, रोका जाएगा, एक particular area में, और यह water, एक water में मास है, येस, उसका वज़न होता है, येस, वो एक ही जगह पे pressurize करेगा, दूसरी चीज, यहाँ पे पानी नीचे जाना चलू करेगा, कहाँ पे इस जमीन के अंदर जा रहा है, and because of that, इसी वज़े से, वो लैंड क्या हो जाएगी, एकदम हलकी हो जाएगी, and इस में और तुएग का problem सबसे ज़्यादा है, महाराष्टर में कोई ना डैम, महाराष्टर में कुन सा, कोई ना डैम, ये सबसे बड़ा डैम है, सबसे ज़्यादा बिजली create करता है, सबसे ज़्यादा यहाँ पे पानी है, फिर भी threat किसका है, और्थवेक का तो causes of big mining, constructions, big dams leads to the earthquake mining के वज़े से drillers वगरे हम लोग चला थे जैसे एक और्थवेक का और एक जगे पे हुआ था जब USA, USA ने means America ने पहली बार nuclear bomb explosion किया था nuclear bomb explosion means वो लोग explosion करते थे किसी islands के उपर क्या किया जाता था? islands के उपर अब ये islands के उपर explosion करते थे चेक करने के लिए कि ये explosion क्या होता है, किस तरह से होता है या इसके effect कहां तक पहुँचते है and they also check how the ecological balance react means ये जो nature है वो किस तरह से react होता है यहाँ पे approximate जब इन्होंने 1945 में जापान में जो हिरोशिमा और नागासाकी पे atom bombs गिराए थे, nuclear bombs उससे पहले उन्होंने अपने यहाँ पे कुछ limited blast किये थे जो approximate 50 के असपास थे कितने? 50 के असपास उन्होंने blast किये थे अब यहाँ पे उनके कुछ ships होते थे जो समुद्र में ocean में खड़े होते थे और islands के उपर set up होता था और फिर वहाँ पे blast किया जाता था वहाँ पे इतना disaster हो गया था कि उस blast के वज़े से इवन जो ocean था ocean में भी बड़ी बड़ी लहरे क्रियेट होती है means this blast also create a one vibration एक energy क्रियेट हो गई और यह energy earth के अंदर जा रही है कहाँ पे earth के अंदर तक जाती है और फिर उससे बहार आने की कोशिश करती है और इस वज़े से earthquake जैसे position क्रियेट होती है and जमीन से उपर land से उपर जो भी होगा उससे वो destroy कर देते because of the waves shock waves और तूसरा है radiation shock waves and the radiation और इस वज़े से destroy हो जाते है तो यह सारी चीजे उन्होंने पहले पता थी कि क्या क्या हो सकता है फिर भी they are use this type of bombs or they are make this type of bombs and this is a gift यह American scientist का यह gift है humanity के लिए जो humanity या human beings को destroy करने वाला है बराबर तो यह ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए तो now this is earthquake earthquake का समझ में आ गया this is energy होती है जो बाहर आनी की कोशिश करती है और इस वज़े से earth जो crust होता है layer होता है वो shake करती है next it is a flood अब यह flood क्या होता है flood is because of heavy rain cloud bursting और river में जब पानी बहुत आ गया या कहीं पर dam तूड़ गया तो dam का पानी जो होगा reserve water होगा तो वो आ जाएगा here water always flow from the high altitude to low altitude water high altitude से low altitude की तरफ बहेगा okay अब यहां पर क्या होगा water के एक river जो आपने river देखी होगी यह कोई भी चीज जो वहां से पानी flow होता है there is a one natural border क्या होती है यहां पर एक natural border होती है और यह natural border river खुद बनाती है at the time of the flood at the time of a flood अब इनसान को even animals also not stay in that flood border जो प्लांट भी उस flood border में बहुत कम होते हैं वह फ्लड बॉर्डर होगी ना उसके अंदर प्लांट भी बहुत कम होते क्योंकि उन्हें को भी पता है नदी में जब पानी आएगा तो यह सब कुछ बहा के लेके जाएगे तो यह भी पर इंसान ऐसी चीज़े जो किसी की बात नहीं सुनता उस फ्लड बॉर्डर में जाके अपने घर बना देते हैं नदी किनारे अप हाइयर अल्टिट्यूड कहीं हाइयर अल्टिट्यूड में पहाड़ों में जब हेवी रहन होती है उस टाइम पर पानी उसको भाहा के लेके जाता है वाटर है ट्रिमेंडस प्रेशर वाटर के पास बहुत ज्यादा प्रेशर है ओके वाटर से अपने सुना होगा कि वाटर से even we can cut the iron हम लोग आयन जो होते हैं ना मेंस लोखन के टुकड़े उसे भी कट किया जा सकता है किसे water के pressure के वज़े से और वो इतने स्वीप कट होते हैं जब वो laser या इससे कट करते ना तब यहां पे unfinished create होता है मेंस उसका सर्फेस होता है ना वह रफ create होता है पर जब यह वाटर से कट करते था यह finished surface देता है तो यह water की खासियत है कि वह बहुत pressure create कर सकता है frequently occurring natural disaster in all part of the world that is a flood exclusive rains excessive rains and some places river overflow blank and water drained systems and cities fall short and the heavy rainfall resulting in the choking the gutters and the lines जो gutter lines होती means this is because of the pollution pollution के वज़े से यह सब damage हो जाते है क्या हो जाते है damage हो जाते and because of this damage यह damage के वज़े से चोक हो जाएंगे plastic वगरे जो होते तो वह चोक कर देते हैं और वुस वज़े से पानी ब्लॉक हो जाएगा city shortfall heavy rainfall and resulting in the choking the gutter and water overflow हो जाएगा water क्या हो जाएगा overflow हो जाएगा and यह बाहर की तरफ आएगा क्या होगा बाहर की तरफ जैसे glass में हम लोग पानी डलते हैं जब तक वह glass के अंदर है तब तक पानी बाहर नहीं आएगा बट जब और पानी उसमें add किया जाएगा that time पानी ओर फ्लो के बाहर आएगा and this is like a flood situation यही एक flood situation होती है and water overflow on the roads and surroundings areas इसमें होगा undamaged create करेंगे effect क्या क्या है loss of life and property simple soil erosion soil को वो flow out कर देंगे wash out कर देंगे तो जो भी loose soil है उसे बहा के लेके जाता है water next distractions of standing crops crops अभी soil के उपर जो खेत में crops खड़े वो भी बहा के लिए के जाएंगे after the effect of the flood like spread of the disease and epidemic effects means क्या flood के बाद क्या होता है कि यहां पर जो जो चीज़े हुई क्या हो गए जो जो चीज़े हो गए जिस वज़े से damage हो गया अब यहां पर जानवर मर गए तो इस वज़े से different different bacteria यहां पर create होते बैक्टेरिया और यह bacteria क्या करेंगे वहां पर डिजीज फैल आएंगे क्या आप करेंगे डिजीज फैल आएंगे तो इस इसे भी बहुत सारे damage होते हैं means flood के time पे सिफ flood maximum कितना होता है बहुत heavy rain हो गई तो दो तीन चार दिन ओके बट उसके बाद का जो effect होता है disease और उसका जो कीचर मलबा जो आगे है न वो निकालने के लिए दो दो तीन तीन महिना लगता है और इसके वज़े से life loss सबसे ज़्यादा होता है and property loss also यह होते रहते हैं और यहां पे आपको picture दिया है कि क्या-क्या यहां पे होता है ओके next here is a cyclone or strong तो यहां पे आगया strong strong क्या होता है when air is flow air maintain the equal air pressure air maintain the equal air pressure in our earth earth के उपर हर एक जगह पे air अपना equal air pressure रखना चाहती है because of the heat or coldness because of the heat there is a natural things है तो यह heat के वज़े से air क्या हो जाती है गरम हो जाती है हवा गरम होते कहा जाएगी it's going upwards and here cold air try to यहां पे flow करेगी on the take the place of this air जो गरम हवा उपर गई उसकी place लेने की कोशिश करेगी अब this flow has create a wind यह क्या create करेगा wind जब यह wind बहुत speed में बैते है it's create a low pressure belt and high pressure belt high pressure से low pressure की तरफ wind का flow start होगा and it's create a strong अब यह strong different different प्रकार के होते हैं आपने सुना होगा tornado valley tornado valley US में है है ना आपने सुना होगी तो यहां पर tornadoes बार बार create होते because of this is a geographical nature यह वहां के जो nature है उस हिसाब से उसी के वज़े से यह create होते है this is not a man-made यह man-made नहीं हो सकते हैं हाँ अभी कोई new technology आई होगी और जो मुझे पता नहीं तो हो सकता है but 90% मुझे पता है कि यह man-made है this is man-made तो storms यह man-made होते है pressure built in the atmosphere causes the changes of the weather resulting the storm and the winds यह heavy storms and winds create हो जाएंगे effect क्या होगा damage simple thing damage of life and property घर गिर गया उसके अंदर जो भी रहेंगे वो damage in jore हो जाएंगे तो यह मिल गया means tremendous loss of life and property tremendous loss life and property descriptions disruptions in the electric supply transport communication यह सारी चीज़े change हो रहे है तो यह जो भी society means social चीज़ों के लिए हमें जो जो चाहिए road चाहिए communication चाहिए light चाहिए यह सारी चीज़े यह जमीन के उपर है क्या है पोल्स होते ना पोल्स जितने जमीन के उपर रहेंगे वो wind उसको भी गिरा देगी and because of that यह disturbance create होते है let's create the disturbance तो आपने देखा होगा कि बहुत बार बारिश आती है बहुत बारिश होने लगती है और बारिश और wind का flow होता है तो light चली जाती है कभी-कभी network का issues होते हैं ओके अभी mobile से internet perfectly काम नहीं करता है तो यह this is because of the damage of property यह damage of the property यह police की वेगरे जो प्रोपर्टी होती हो डेमेज हो गई and because of यह disturbance create होते हैं now forest fire forest fire are two types एक तो manmade होगा दूसरा होगा क्या natural natural forest fire यह कैसे होगा कि because of the heat heat या कोई चीजों के वज़े से यहां पर पत्ते create होगे means grass वेगरे होती है सूख जाते हैं जो heat के वज़े से and the wind के वज़े से the branches start friction यह ब्रांच start the create the frictions and this frictions create the energy इन्होंने एक energy create कर दी that is heat and this heat यह जब heat बहुत ज्यादा friction करती है wind के flow के इसमें बहुत ज्यादा friction होता है और यह naturally आग पकड़ लेते हैं तो यहां पर fire हो गई manmade क्या होता है कि बहुत बार जो जंगल होते हैं कल्टिवेशन के लिए house बनाने के लिए घर बनानी के लिए उसे जला दिया जाता है क्या किया जाता है अगर उसे तोडने को जाएंगे तो there are यहां पे इतने कानूने की एक पेड़ को हम लोग कट करते हैं तो approximate 10 years तक imprisonment है कितनी 10 years तक imprisonment का rule है 10 साल तक jail अब आग लगा के निकल जाओ जंगल खुद जलते रहेगा तो यह सारी man made है यह क्या होता है man made होता है कुछ accidents के वज़े से होते means यह लोग जो smoking विगरे करते यह जंगल में घूमने जाएंगे और रात में bonfire लगाते यह गाना गाएंगे उसके बाजू में सब घूमेंगे नाचेंगे रात भर enjoy करेंगे अब सुभे उस fire को बुझा नहीं रहे उसमें पानी नहीं दाल रहे क्योंकि वो already यह हो चुकी है but still there are some energy यहां पे कुछ energy होती है जो burning ash होती है यह जो burning ash होती है वो उड़के किसी और जगह पे चली जाते है wind के flow के वज़े से चली जाएगी and this accidents is create fire तो this is also manmade means हम लोग ने क्या discuss कहिया fire is manmade भी हो सकती है and the natural the forest fire is a uncontrolled fire in the forest and faster grassland and due to the natural and manmade forest fire spread the tremendous speed this speed कैसे होगा that is because of the wind wind के speed के वज़े से वो और जल्दी फेलेगी ओके तो यह हुआ इफेक्ट क्या होगा डैमेज डैमेज ऑफ बायो डाइवर्सिटी बायो डाइवर्सिटी क्या होती है डिफ्रेंट डिफ्रेंट टाइप्स के पेड़ पौधे इवन एनिमल्स जो छोटे छोटे एनिमल्स होते इंसेट्स होते जो दूर तक नहीं जा सकते वो उसमें मर जाते तो यह डैमेज हो गया next air pollution यह सबसे बड़ा तो यह तो समझो fire हो गए किसी और जगह पे एक 200 km के उपर fire लगे 200 km के पास fire है तो मुझे उसको tension है नहीं पर tension कब होगा because of air pollution यह air pollution जो हो रहा है वो मेरे लिए आगे के 10 साल 20 साल तक problem create करने वाला है आग वुझ गई बट यह 10-20 साल तक मुझे problem create करने वाला है that is air pollution तो this is also a damage तो हमारे पास यह for forest fire वेगेरे यह सारी चीज़े हमें मिल गई नार disaster management अब यह जो सारे disasters होते हैं हमें उसे manage हम manage तो नहीं कर पाएंगे बट उससे बचने का तरीका धून सकते हैं या उसे control करने का तरीका देख सकते है that is a management that is a management तो क्या होता है community participations and disaster management are closely related community participation सभी लोग एक साथ आके काम कर सकते है taking steps prevent the disasters and making the place to the plan face the disasters and developing of the capacity community तो यहां पर community जो आपके साथ जितने लोग है वो सब लोग एक साथ मिलकर उसके साथ लड़ सकते हो क्या कर सकते हो लड़ सकते हो एक दूसरे को help करो आज आप किसी के help करते हो तो कल कोई दूसरा आपकी help करेगा क्योंकि आप जब किसी के help करते हो तो बहुत सारे लोग देखने वाले होते हैं आज वो आपके साथ कुछ नहीं करेंगे बट जब आप मुश्किल में हो तभी वो आपको help करने ज़रूर आएंगे तो यह जब community होती मिंस आपने देखा होगा flirts होते हैं यह होते हैं अर्थवेक होती तो police systems fire brigade systems यह सारे अपनी जान को जोखिम में धालकर वहाँ पे आ जाते क्यों उनको खत्रा नहीं लगता लगता है but it is our duty it is our humanity होती है यह कि जो हम लोग इसे control कर सकते हैं हम लोग इसे control कर सकते हैं आपने देखा होगा कि रात में आप जब आराम से सोते हो तब हर एक जगह पे police मौझूद रहती है रात बर जाग रहे हैं यह लोग क्यों आप लोग सेप से सोजाओ community है yes flood आता है तो NDRF के teams वाले इतने flood में आपको खुद जाना मुश्किल लगता है बट यह खुद उसमें कूद कर अपकी जान बचाने की कोशिश करते हैं यह क्या है community है तो यही चीज होती है जो हम लोग एक दुसरे के साथ मिलकर डिजास्टर में या कोई भी मुश्किल में हम एक दुसरे की मदद करनी चाहिए देट इस अ कपासिटी फॉर दैट इस कॉल दिजास्टर मैनेजमेंट और यह जो हेल्पिंग नेचर है न यही मैनेजमेंट है क्या होगा इससे प्रिवेंट किया जा सकता है और रिडियूस कम किया जा सकता है डैमेज को प्रिवेंट और रिडियूस और डैमेज कॉस्छ बाइदे 국ण मैं में डिसास्टर श है नैक्रट और मैं मेट डिसास्टल को थोडा बोट तो क्या करेंगे क्या करेंगे शेपिंग करेंगैर कॉंट्रोल करेंगे देट इस इमर जंसी इसमें यहां पे प्लानिंग और मैंचमेंट इमर्जेंसी पुजिशन में प्लानिंग और मैनेजमेंट जैसे अपने टीवी पे वेगेर देखते हो कहां पे फिलर्ड आ गया है तो एंडियारेफ की टीम्स होती है कुछ हमारे नेवी के या नेवी के आर्मी के हेलेकेप्टर सोते वह वहां तक पहुंच जाते हैं और को खत्रे में डाल कर वह नीचे जाते हैं और खुद लोगों को सेव करते हैं तो this is a humanity और यही चीज़ा है means पैसा तो सबको मिलेगा, सबको मिलने वाला है, या यह काम करो, वो काम करो, पर यह काम से एक satisfaction मिलता है, जिस तर से यह काम से satisfaction मिलेगा, yes, मैंने कुछ तो अच्छी चीज क्रिएट कर दी, ओके, चला, next, institution works, that is a disaster management authority, established की गई थी, 2005 में, for implementing the disaster management, और यहां पे कुछ phone numbers, police, fire brigade, NDRF, इनके कुछ disaster management, toll fee numbers, यहां पे दिये है, during the disaster, helping and supporting each other, यह होना चाहिए, यह हमारी responsibility होती है, now, here is a another thing, that is a remedial and preventive measures, remedial and preventive measures, remedial and preventive measures, remedial and preventive measures में, हमारे पास, बहुत ऐसी चीज़ है, जो, communication से जुड़ी हुए, communication, तो first, एक ऐसी चीज़ है, आवर, metrological department, metrological department, जो, ऐसी चीज़ है, जो, पूरे अर्थ के उपर, इवर, Indian metrological department, that is a IMD, इसका जो, head office है, यह पूना में, और अधर ब्रांच यह, इसमें, मनाली में, ओके, अब यह start किया था, अप्रोक्सिमेट 1885 में, किसने, ब्रिटीश होने, है, because of, यहाँ पे, जो frequent drought हो रहे है, इंडिया में, कुछ जगे पे, drought होते थे, कुछ जगे पे, बाढ़ आ रही है, तो इसमें, damage होता है, property का damage सबसे ज़्यादा होता है, और इससे, कांट्रोल कैसे किया जाए, उसको study करने के लिए इन्होंने ये department बनाया था, that is metrological department था, और फिर उन्होंने मुंबई, दिल्ली, मदरास, ये सारे जगह पे, चेन्नाई अभिका, वाहां पे head office भी उन्होंने बनाये, अब मेन हमारे यहां पे कहां पे, महाराष्ट में, पुना में, ये continues with the help of the satellites and the existing data, they are, ये continuous ध्यान रखते, ecological balance, means हमारे यहां पे, जो भी natural changes हो रहे, उसके उपर ध्यान रखते, even pollution पे भी यही ध्यान रखते, जो भी wind speed होता है, उसके उपर भी ध्यान रखते, sea waves, sea में, ocean में क्या changes हो रहे, वो भी ध्यान रखते, ये सारी चीज़ों के उपर ध्यान रखा जाता है, even they are also, look after the earthquake, और earth के जो टेमर्स होते हैं, उसके उपर भी ध्यान देते हैं, तो एक simple चीज़ बताता हूँ, जो हमें feel नहीं होती, feel नहीं होती, बर earthquake ये continue होते रहते हैं, और earthquake continue होते रहते हैं, बट हमें feel होता है, after the 3.5 to 4 के बाद, हमें feel होता है 3.5, अगर वेकल में हो, तो हमें 5 के उपर का ही, रिट्र स्केल के points हमें पता चलते हैं, उससे नीचे नहीं होते हैं, तो वो one point के भी points होते रहते हैं, अगर रिट्र स्केल देखोगे, तो यहाँ पर continue ये moment होते रहते हैं, it's a moment, और ये जो moment होता है न, that is a continuous vibration below the earth, earth के नीचे continuous vibrations हो रहे हैं, तो ये चीज़ वो बताते हैं, तो this is metrological department, ये department आपको internet, sites, उनकी जो sites होते हैं, tv, media, जो social medias होते हैं, radio, इससे लोगों तक contact करते, informations देते हैं, and if there is a big disaster, कुछ big disaster होने वाला है, तो उससे पहले सारे communication, government को उससे alert किया जाता है, और government ready हो जाता है, for the disaster, to fight with this disaster, when they get the, already they know, the where is disasters happen, कहां पर उने वाला है, वो पता चल गया, तो वहां तक पहुंच जाते, and save the life, ये people's की life save करते हैं, जैसे मैंने आपको अल्रेडी एक बता है था, कि इटली में ये हुआ, volcanic eruption start, जैसे volcanic eruption start हुआ, पहले टेमर होगा, vibration हुआ, और ये vibration उनके जो department है, उन्होंने उसको read किया, तभी उनको पता चला कि यहां पे eruption start हो सकता है, जो उनका existing data है उससे, उनको prediction किया जाता है, ये this is only prediction, हमें कुछ भी fix पता नहीं होता, predictions क्या होते है, we are collect the existing data, and then predict what will happen, ये हम लोग देखते हैं, कि मैंने ऐसे question के answer लिखे, तो last time पे मुझे कितने mark मिले थे, तीन mark मिले, ये question के लिए, अभी कितने मिल सकते हैं, हाँ, तो मैंने इससे थोड़ा कम लिखा, तो दो marks मिलेंगे, तो इस तरह से आपका ये prediction हुआ, में भी चार mark मिल जाए, पूरे के पूरे मिल जाए, हो सकता है, या, दो mark या एक mark भी मिल जाए, तो ये predictions होते हैं, तो इसी तरह से predictions metrological department करता है, और ये predictions on the base, on the data, and this data, ये continuous उनके पास होता है, and Italy में जो हुआ, वो क्या हुआ, Italy में यहाँ पे, जैसे पता चल गया, they start the shifting peoples from that area, approximate 3 lakh peoples को उन्होंने shift किया है, कितने 3 lakh peoples को उन्होंने उस area से shift कर दिया, दूसरे area में, तो ये भी government को करना पड़ता है, तो this is for reducing a, reducing a damage, ये क्या होते हैं, reducing a damage, तो यहाँ पे हमें क्या-क्या मिल रहा है देखो, there's the participations, we can take, keep watching TV, radio news, news में पता चलेगा, use battery operated mobile phones वेगरे, light चली जाएगी, तो battery operated mobile phones वेगरे, radios use करो, then hit the varying issues of the metrological department carefully, warning issue जो है, वो heard करो, website से landslides occur in hilly area, cloud burst वेगरे, hilly area में हो जाएगा, तो it's a landslide हो सकते है, तो खुद को precautions ले लो, and do not take a shelter in a hilly area, बहुत बारिश हो रही है, तो hilly areas में shelter मत लो, it may be landslide, during the flood, do not lean a house or area on the river bank, river bank के बीद नजदिक जो भी house होगा, उसमें मत छुपो, उजर से बाहर आजाओ, then do not step into the water, water में enter होने की कोशिश मत करो, because water को जो speed होता है, वो आपको कहीं पे भी लेके जाएगा, during earthquake, road split upon and ground cracks, railway tracks वेगरे तूटे हो सकते, तो यहाँ पे traveling करने की कोशिश मत करो, take the shelter relief camp and provide the medicines, food packets and drinking water, government shelter camps create करते हैं, और वहाँ पे food packets, medicines जो इंजोर हैं, उनको वो देने की कोशिश करते हैं, even our Maharashtra government also make the different schemes for these peoples, अभी एक last बारिश में, एक पूरा गाव, approximate flow हो गया, I think this is in a ratnagiri district, ratnagiri districts में, hilli area में इस था, और रात में वो flow हो गया, पूरा, तब यहाँ पे उन्होंने उन लोगों के लिए, में जो जो लोग बच्चे हुए, या उनके relatives है, उनको वहाँ पे खुद महाराश्टर government, government उनको घर बना के देती है, तो यह सारे मदद की जा सकती है, to protect the, from fire, fire extinguishers, and place the, whose schools, office, सब जगह पे fire extinguisher होने चाहिए, तो जब आग छोटी होती है, तो उसको fire extinguisher से control किया जा सकता है, बट जब यह बड़ी हो जाएगी, इसे control नहीं किया जा सकता, अब यहाँ पर जो बताएगा है, this is a earthquake, यह earthquake में इस तरह से आपको खुद को stand करना है, means उस तरह से खुद को छूपना है, means this is fire, and this is a camp, जो rescue camps होते हैं, वो इसी तरह से काम करते हैं, next thing is a first aid, अब यह first aid क्या होता है, simple thing है, जब यह disasters होते हैं, because of the disasters, there are some injuries, कुछ injuries होंगी, कुछ बड़ी injury हो सकती है, कुछ छोटी injury हो सकती है, ओके, तो first aid क्या होता है, first aid वो होता है, जब doctors के पास पहुचने से पहले, उस मरीज को या उस victim को हमें बचाने का पहला creation करना है, first step होता है, और यह step, यह first step ही, उसे बचने का chance, उसको बचाने का chance, approximate 20-30% बढ़ा देता है, कितना? 20-30% वो अपने जान को बचाने का एक मौका है, वो आप लोग उसको दे देते हो, तो this is a first step, first step में सिर्फ bleeding होना वेगर नहीं होगा, तो bone cracking हो सकते हैं, या दूसरे damages भी होते हैं, तो यह सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तो here is a first step, day to day life, sometimes we have the face disasters, or accidents or varying the proportions, such as the occasions that necessary to give some, gives the eliminate aid and before that the doctor, doctor के आने से पहले, हमें कुछ precautions लेने हैं, तो वो हमें वहाँ पे मिलेंगे, next, external bleeding, अब external bleeding, means कुछ wound हो गया, cut हो गया, और वहाँ से खून बहना चालू हो गया, तो how many blood, blood कितना होता है, अपने body में, approximate 6 to 6.5 liter, अब यहाँ पे एक एक खून का जो कत्रा होता है, वो बहुत important होता है, and that's why we have to, we have to stop this bleeding, तो क्या करना है, first, उस घाव को clean कर लो, first, कोई भी गला घाव, तो उसे पहले antiseptic से उसको clean कर लो, then clean करने के बाद, वहाँ पे antiseptic, या उसमें कुछ substance है, कभी-कभी क्या होता है, कि गिरने से वज़े से होता है, तो उसमें मिट्टी के, चोटे-चोटे soil के substance रह जाते है, वो देख लो, अगर नहीं है, अच्छी बात है, है, तो उसे धीरे-धीरे निकालने की कोशिश करो, काच के तुकडे होते हैं, यह होते हैं, तो उसे निकालना जरूरी, विकॉज यह अगर उसके अंदर रहेगे, तो इन्फेक्शन बहुत बढ़ेगा, इन्फेक्शन बढ़ेगा, तो उसे निकाल दो, फिर एंटिसेप्टिक उससे बांदो, टाइट बांदो, इस बांदने से क्या होगा, कि ब्लड फ्लोइंग रुख जाएगा, दूसरा, एंटिसेप्टिक अपना काम करेगा, और यहाँ पे जो भी बैक्टरिया, क्रियेट होने वाले, बिकॉज ओब दो ब्लड, बैक्टरिया, वगरे जो होते हैं, माइक्रोब्स, यह ऐसे जगों पे सबसे जल्दी पहुँच जाते, और यह, बॉड़ी में पॉज़न क्रियेट करते हैं, इसे बांधने से, और एंटिसेप्टिक लोशन के वज़े से, यू कैन हेल्प डैट परसन, तो आपकी जो 20 to 30, 30 क्या 40 परसन की जो लाइफ चांस है, सेफ होने का चांस यहाँ पे बढ़ जाता है, कि ब्लीडिंग पार्ट and the body above the level and heart, and the clean the water, तो दूसरा क्या है यहाँ पे दिया है, कि लेवल ओफ हार्ट, आपके जो भी लेवल हाँ, बहुत ब्लीडिंग हो रहा है समझो, तो आपके हार्ट लेवल से उसको थोड़ा उपर रख दो, जिससे ब्लीडिंग थोड़ा स्लो हो जाए, क्या होगा, ब्लीडिंग थोड़ा स्लो हो जाएगा, तो उसके नीचे होगा, तो बहुत फास्ट होगा, नेक्स तिंग इज़ बर्न अग्डर स्काडर, अब माइनर बर्न में क्या होता है, माइनर अभी बर्निंग ये बहुत खतरनक सेंसेशन है, हम लोग समझो, दिया लगाते हैं, दिया लगाते हैं ना, अब दिया लगाने के बाद, उसके ऊपर से हाथ गुमाएंगे तो भी, अरे घरम है, तो ये सेंसेशन इतना होगा, पर जब एक्च्छल बर्न होता है, तो वो सेंसेशन कितना बड़ा होगा, तो ये सेंसेशन बहुत खतरनाक होता है, अब जो माइनर बर्निंग होता है, जैसे कुछ substance, खाना बनाते हो, कुछ substance उड़ गए, ओके उड़ते, तो लग गया, तो यह burn minor होता है, तो उसमें आपको पानी के first, कोई भी चीज में उसे पानी के पास लेके जाओ, means थंडा कर दो, जब burn होता है, actually क्या होता है, यह burning के वज़े से उस cells में आपके body का temperature बढ़ जाता है, उस part का temperature बढ़ गया, ओके, अब यह temperature बढ़ा ही रहेगा, तो it will damage the cells, यह जो आपका cell structure है, उससे damage कर देते, now you have to cut this temperature, उसको temperature को कम कर दो, using the water, water को use करो, then you can use the lotions, यह होने चाहिए water base, यह water base lotions होते, उसको use करो, and it will be fine, कभी-कभी इस, छोटे-छोटे इसके वज़े से, यहाँ पे कुछ, यह होते, create होते, means, क्या होते हैं, उससे, सिस्ट कैसे, तरह से, वो create हो जाता है, तो उसको photo मत, कुछ भी मत करो, वहाँ पे कुछ भी आपको, हाथ नहीं लगाना है, क् because आपके हाथ लगाने से, या कोई भी दूसरी instruments को use करने से, वहाँ पे infection का chance सबसे ज़्यादा होता है, because cells यहाँ पे damage हो चुके हैं, आपके body के cells damage हुए, और यह damage infections फैला सकता है, so, सिर्फ antiseptic और जो, जो water base antiseptics होते है, या water base यह burning cream होती है, anti-burning cream होती है, वो लगा दो, जो हमें cool effect देते है, injury wash the water, leave the victim water drinks and clean the wound and the cotton swab soak in the antiseptic solution, do not apply oilment and cover the wound using the dry dressing, उसके rubbing नहीं करना है, कुछ भी rubbing नहीं करना है, तो यह, खुद, body खुद को easily, perfect कर देती है, now, here is a serious burn, तो पहला चाहिए हमें emotional support, बहुत serious burn है, तो emotional support, हाँ बच्चा, कुछ नहीं होगा, don't take tension, अब भी दो मिनिट में ठीक हो जाएगा, अब यह जो दो मिनिट का आपने उसको timing दिया ला, यह उसके जिन्दगी का सबसे बड़ा time होता है, क्योंकि in this case, इस इसने surrender कर दिया है, भगवान को, कि अब मैं मरने वाला हूँ, बट आपने उसको और दो मिनिट दिया, कि कुछ नहीं हो अभी दो मिनिट में काम हो जाएगा, अब यह जो support होता है न, वो उसको जीने का एक-एक मोका दे रही है, और यही चीज बड़ी positively लेती थी, क्या लेती है, positively लेती है, और फिर बड़ी में एक energy आती है, next, cover the wound and sterlight करो, same, जो shoes या jewelry वेगर रहेगी, अगर उसे remove कर सकते हो तो करो, क्यों, jewelry वेगर यह metal की चीज होती है, तो यह गरम होने से और वो अंदर धस्ती जाएगी, जैसे wax होता है न, wax, wax में अगर गरम metal दाल दिया, क्या होगा, metal दूर अंदर तक चला जाता है, like this, यह हमारी body wax की तरह काम करेगी उस टाइम पे, तो उसे निकलना जरूर होगा, do not touch the burst and distill of the skin, जहां पे हुआ है, उसको हाथ मत लगाओ, do not apply oil paint, oil paint तो कभी भी यूज नहीं करने, even जो हम लोग normal wounds होते हैं उसमें भी जो antiseptic यूज करते हो, तो उसमें prefer करेंगे कि water base जो आते हैं, वो use करो, oil base यह मत use करनो, oil base कभी यूज किया जाता है, जब हम वो चीज को बार बार हम लोग पानी के contact में आने वाले, क्या होने वाले हैं, पानी के contact में आने वाले, उस time पे हम लोग oil paint यूज करते हैं, तो उससे पानी वो वाउंड में न चला जाए, यहां पे वो नहीं यूज करना है, हमें water base जो होते हैं, ointments होते हैं, जो creams होते हैं, वो use कर रही हैं, try to remove the cloth if it's stuck to the burn screen, पर धीरे धीरे, जोर से आप नहीं निकल सकते हैं, तो वो doctor ही वो काम कर सकते हैं, if the patient is a conscious, give the water drink, avoid the tea and coffee, tea and coffee को avoid करो, क्यों? because tea and coffee, body में stimulation create करते हैं, energy create कर देती हैं, और वो और damage create कर देंगे, means blood circulation और fast हो जाता है, क्या हो जाता है? blood circulation fast हो जाएगा, and because of this, यह blood circulation fast होनी के कारण, damage बढ़ सकता है, get the medical aid, तो medical aid ले लो और लोगों को बुला लो, okay, next, sunstroke, sunstroke, because of the sun के वज़े से, means बहुत गर्मी हो गए, अब गर्मी के वज़े से, पहला तो क्या हो गया? पूरे body का temperature बढ़ गया, कभी कभी क्या होता है, कि किसी लोगों को sunstroke के वज़े से, नाक से खून आना, वेगरे ऐसी भी चीज़ होती है, because ये blood की problem होती है, ये क्या होती है, blood थिन हो गया, पतला हो गया, okay, तो ये भी problem होती है, जब खेलते वक कुछ लोगों को होता है, तो ये problem बहुत होती है, तो ये भी problem होता है, दूसरा यहां पर वो चक्कर आके गिर जाएंगे, because oxygen की level यहां तक कम हो गई, चकर कम आता है, जब oxygen level mind तक कम हो रही है, तो ये घुमेगा, और ये गिर जाएगा, तो because ये सब कुछ जो balance करना, चलना, बोलना, ये सब कुछ है न, ये head of the department है, ये अपना जो head है न, ये main department है, वही control कर रहा है, अब यहां पर oxygen level कम हो गई, तो ये problems create होते हैं, तो इसे क्या दे दो, तो patient को cool place में लेके जाओ, body को sponge से, watery sponge से उसको cool करने की कोशिच करो, थंडा करो उसे, then place the cloth shock water, उसके neck के उपर, यहां पर, गले के उपर, वहां पर रख दो, जिससे temperature down हो जाए, main temperature यहीं पर down करना है, कहां पर है, सर में, सर में सबसे पहले करना है, plenty of water, liquid, शरबत वेगेर उसको पीने को दो, then patient feed like the vomiting, तो उसको एक दूसरे pond side में, means, कंदे के side में उसको जुका दो, जिससे, वो, easily, वो, यह हो जाए, means, जो damage हो है, वो पाट बाड़ी, खुद, उसको, खुद को recover कर सकती है, get the medical help, and shift to the patient, next आ गया, snake bite, snake bite क्या होता है, snake bite में क्या होगा, कि हम लोग accidentally, accidentally होता है, तो वो, हम लोग किसी जानबुच के साथ के साथ लड़ने को तो नहीं जाएंगे, मैं तो नहीं जाओंगा भाई, ओके, तो आपका पता नहीं, तो यहाँ पे, जब हम snake bite में, means, यहाँ पे हमारे पास बहुत सरी ऐसी varieties है, जो different different प्रकार के snakes होते, यह snakes attack कब करते, when they are frightened, यह डर जाते हैं, डरते क्यों है, वो अपनी life को डरते हैं, means, अगर मैं मर गया तो, तो यहाँ पे हम लोग fight पे आज जाते हैं, जो डरने वाला इंसान, पहले fight पे आता है, कभी भी सुनो, तो यह यह भी डरने वाला जानवर, पहले fight के लिए आ जाएगा, अब यह fight में ही जहर देता है, means, यहाँ पे toxic है, neuron toxic जहर होता है, उनके अंदर, जो किसी शिकार को मारने के लिए, वो यूज करते हैं, जो छोटे छोटे शिकार होते हैं, वो तुरंट मर जाते हैं, और यह can, यह easily उसको निगल सकते हैं, बराबर, यहाँ पे हम लोग थोड़े बड़े इंसान हैं, तो हमें थोड़ा time मिलता है, बट यह क्या करते हैं, यह neurons और कुछ, muscles को damage करते हैं, यह जहर क्या हो जाता है, neurons यह muscles को damage करते हैं, अब यह, साप तो different प्रकार के होते हैं, और उनका काटने का तरीका से ही में, वो काटेंगे, चले जाएंगे, हम क्या दूनकते बेटेंगे, यह जहरिला था या नहीं, तो simple thing है, जो जहरिला था, साप होता है, उसके सामने के जो टक्स होते हैं, मिन्स यहां पर जो उसके केनाइन जैसे होते हैं, वो बड़े होते हैं, ओके, और वो एक create करते हैं, मिन्स वो एक छापा create करेंगे, ओके, वो approximate, हाँ, लाइक यह, आपको यहां पर दिखाए गए, हैं, यह जो दो dot create होगे न, यह, यह होगे, जहरीला साप आई यह, यह क्या हैं, जहरीला है, अगर यह जहरीला नहीं होगा, तो, यहां पर सिर्फ ऐसे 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 create होगा, जहरीला नहीं होगा, तो कुछ सिर्फ दाद के निशान होगे, तो यह जहरीला नहीं होगा, अब सबसे ज़्यादा, human loss होता है, डर के होजे से, क्या होता है, साप काट लिया, अब यह साप कौन सा था, पता नहीं, जहरीला था, यह नहीं, पता नहीं, फिर भी, डर के मारे बहुत सारी लोग मर जाते हैं, बिकाउज, बिकाउज आफ़ दे, यह डर के होजे से, ब्लड का प्रेशर बढ़ जाता है, ब्लड का प्रेशर बढ़ जाएगा, और यह ब्लड को प्रेशर को, हार्ट अपना, टैकल नहीं कर पाएगा, क्या होगा, उसे टैकल नहीं कर पाएगा, और यह डैमेज हो जाएगा, और वो अटक जाएगा, ओके, एच करेगा और यह जो, चेंज हैं, इस वज़े से, डेट होती हैं, और इसी वज़े से डेट जादा होती हैं, अब यह हो गया है समझो, ओके, तो सिंपल चीज है, पहला उसको क्या करना है में, वाश करना है, चल, तो, स्नेक बाइट, देर अरद टू अंट्रेट, टू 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 तू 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 स्पीशिस अप स्नेक्स, और इस उनली फ्यू, कोब्रा, वाइपर, वेगर, यही चीज होती है, जो पॉइजनस है, देरफोर, आल्समेक्ट बाइट, आर नाट फैटल, और हावेवर, कॉस्ट दू सीवेर, साइकोलोजिकल शॉक, साइकोलोजिकल शॉक, डर के मारे हमें शॉक बैट जाता है, और विच रिजर्ट देट, इफ यू कम अक्रोस देट, देट इस अ, सर्पमित्र, स्नेक्स होते न, वो सर्पमित्र कुछ होते हैं, उनको पता होता है कि किस तरह से उसे पकड़ना है, तो अगर आपको साब दिखता है, तो आप अपनी डेरिंग करनी की कोशिश मत करो, क्यूंकि उनका जो रिफलेक्स अक्षन है न, उनकी जो रिफलेक्षन करने की ताकत है, वो बहुत फास्ट है, आपकी मुमेंट से उनकी मुमेंट बहुत फास्ट होगी, और आपको पता भी नहीं चलेगा, कि वो आपको डस के चला गया, वो आपको काट के चला गया, इतना फास्ट उसका मुमेंट होता है, ओके, तो ये कोशिश भी मत करना, तो ये मिल गया, रादर देन किलिंग दे स्नेक, इस आउट उनको पकड़ के, दूसरे जगह पे छोड़ दो, रेमिडिस क्या, वाश कर लो, गिव दे इमोशनल सपोर्ट उपेशन, टाइद अ क्लोथ टाइपली अबाव दो वाउंड, मेंस जहां पे कटिंग हो है, मेंस अप्रोक्सिमेट सिंपल है, जो साप होते ना, उनकी हाइट होती है, अगर वो जमीन पे, तो मैक्जीमम कोब्रा, फोर फिट तक उपर आता है, मैक्जीमम, बट इंडियन के जो जंगल में साप होते, वो अप्रोक्सिमेट टू फिट तक हाइट उपर कर लेते हैं, और जो करना टर्ग या रेन फॉरेस्ट में जो कोब्रा होते, वो अप्रोक्सिमेट फूर फिट तक, यहाँ तक, यह अपनी हाइट इतना उपर कर सकते हैं, बट इतने हाइट में हम लोग पास तो नहीं जाएंगे, तो यह नीचे जुकेगा, तो इसका जो एंगल होगा, वो अप्रोक्सिमेट फिट या टू फिट के इसमें होगा, यह हमारे पेरों के उपर ही काटेंगे, क्योंकि सबसे नजदीक चीज होगी, यह इसे हम लोग पर्फेक्टली मूफ, उसे पेरों को जल्दी मूफ नहीं कर सकते हैं, हाथ को या इसको फटाक से हम लोग मूफ कर लेंगे, पट पेरे को हम लोग जल्दी मूफ नहीं कर सकते, तो वहाई पे वो काट लेते, नाउ, फर्स्ट, जो भी एंगल में वो काटे, उससे हाट की तरफ जाने वाला ब्लड पे, रस्ते पे एक टाइट कपड़ा बांदो, जिस वो जिस से ब्लड फ्लो हो रहा है न, जो नीचे से उपर जाने वाला है, वो एकदम धीरे हो जाए, तो एप्रोक्सिमेट कोब्रा काटने के बाद, जो कोब्रा होता है, वो काटने के बाद हमें 30 मिनिट्स तक, 32, 50, 40 मिनिट्स मिल जाते हैं, 32, 40 मिनिट्स और ब्लैक मामबा, जो अफरीका में मिलता है, जिसका मुँ सबसे ब्लैक होता है, इसके लिए उसको ब्लैक मामबा कहते हैं, वो नियूरो टाक्सिक जहर छोड़ता है, नियूरो टाक्सिक में क्या होगा, हमारे नियूरोन्स को लकवा मार जाएगा, और येर मसल्स जो पिगलने लगते हैं, कोबरा का जो वेनम है, वो मसल को कैच कर देता है, मसल को ये का स्टीफ कर देगा पहले, और पैरलाइज होना वेगरे पहला कि होगा, और दूसरे इसमें वो ब्लड में सर्किलर्ट होकर मरता है, तो इसमें हमारे पास ये टाइमिंग होता है, तो ब्लैक मामा काटने के बाद, मैक्जीमम टाइमिंग हमारे पास 10-15 मिनिट का है, 10 to 15 मिनिट के अंदर डॉक्टर के एंटी वेनम हमारे पास मिलना चाहिए एंटी वेनम मिलना चाहिए एंटी वेनम बनाया जाता है सेम साप के जहर से एंटी वेनम भी बनाया जाता है पॉईजन से ही यह पॉईजन बनते हैं प्रोटीन से और उसी प्रोटीन से हम लोग एंटिवेनम बनाते हैं तो डॉक्टर के पास लेके जो एंटिवेनम होगा और उससे वो इमीडियेट पर्फेक्ट हो जाएगा तो मेडिकल हेत चाहिए नेक्स्ट उसा डॉक्ट अब यह डॉक्ट नोग बाइट हम लोग देखते हैं कि नॉर्मल हम लोग खेलते रहते हैं और गलती से हम कहीं पर चले जाते हैं तो वो डॉक्ट या यह एनिमल सोते हैं जो टेरिटरी के लिए बहुत concentrate होते हैं means वो territory में हमारी area में कोई आना नहीं चाहिए एनीमल है वो वो क्या है एनीमल है तो हर एक अपनी territory decide करता है अगर यह dog कोई dog होते हैं जो rabies के वज़े से infected है अब rabies infected dog उसे तो territory ना पता ना कुछ भी पता इट्स ये only काटना चाहता है, क्या होता है, काटना चाहता है, and here, ये एक्टोमेटिक मरने वाला है, ये क्या होने वाला है, एक्टोमेटिक, ये psychologically वो disturbed रहता है, जो rabies dog होता है, वो actually psychologically disturbed हो जाता है, और इसी वज़े से वो attack करते रहता है, but जो normal dogs भी, territorial में ये होंगे, जब आप उसके पास जाओंगे, गलती से भी वो काट लेते, सारे dog ऐसे नहीं होते, mention कर रहा हूं, सारे dog नहीं होते, it's a chance होता है, only 1%, 1% सी भी कम chance है, कि dog आपके उपर attack करे, dogs आपके उपर attack करे, ये सिर्फ 1% chance होता है, जब वो डरेगा, when animal आप से डरते, तभी वो आटक के उपर attack करेंगे, जब animal को आप डराओगे, तभी वो attack करेगा, अगर आप ने उसको साथ डराया नहीं, उसको उसके हाल पे छोड़ दिया, तो वो attack नहीं करता, तो normal conditions में ये, क्या होगा, 1% ही chance होता है डाग बाइट, अभी डाग बाइट क्या होता है, डाग बाइट हर एक animals के अंदर, डाग बाइट हो, monkey बाइट हो, या कोई भी जानवर हो, they're having a saliva and there, there are the different bacterias, उनके मुँ में कुछ different bacterias होते हैं, जो वो लोग जो खाते हैं न, उसको digest करने के लिए उनको help होती है, अब ये बैक्टरिया हमारे लिए बहुत डेंजर सोते हैं, तो जब वो काट लिया, अब उसको wound को साफ कर लो, डॉक्टर के पास जा लो, जाओ, वो antiseptic करेंगे, और उसके जो rabies के anti-rabies injections होते हैं, तो अगर wound बढ़ा हो, अगर wound बढ़ा हो, तो उस wound में ही पहला injection दिया जाता है, पहला injection उसी wound में दिया जाएगा, जिस से जो भी bacteria उसमें rabies के आया होंगे, उसे मार दिया जाएगे, अब कभी-कभी बहुत छोटी fight होती है, और बहुत लोग उसको neglect कर देते हैं, पर ये rabies, ये ऐसी विमारी है, जिसका कोई भी दवा नहीं है, जब वो अंदर आ गया, इट्स ये neurons के उपर हमला करेगा, किसके उपर? Neurons के उपर, then muscles के उपर, hydrophobia, पानी से डर लगने लगेगा, किसे? पानी से डर लगने लगेगा, अब ये पानी से डर लगेगा, next, पूरी body, पूरी अखड जाएगी, means कोई भी angle में ये mood सकता है, तो ये muscles पूरे trench हो जाते हैं, और ये बहुत खतरनाक, means वो जो मौत होती है न उनकी, वो बहुत बेकार होती है, तो ये रोकनी के लिए हमें क्या करना चाहिए, precautions क्या है, तो कोई भी dog, अगर कोई भी, मस्ती मस्ती में में आपके घर के पेटने भी काट लिया, तो भी ये precautions लेना जरूरी है, ओके, तो dog bite, there is a risk of infections of the blood, and hence, first aid of medical health is necessary, remedial का है, wash करो, anti-rabies, vaccine होगा, then cover with the clean and dry cloths, and doctor help the injections of the anti-rabies, उसको ले लो, तो उसके, आप easily cover हो जाओगे, चलो, तो here we finish the disasters, disasters ऐसे होते हैं, जिसको हम लोग predict नहीं कर पाते हैं, जल्दी predict नहीं कर पाएंगे, है ना, तभी वो हमारे लिए disaster होता है, अब कुछ disaster तो बहुत community के लिए है, और जैसे यहां पे snake bite, dog bite होते हैं, तो वो किसी particular इंसान के लिए वो disaster हो जाएगा, है ना, next, here is a some summary, the sudden climate, climate is a known, calamities is a known disaster, disaster, disaster can be manmade, or the natural, there is a alternates, or the immediate action necessary for such the occasion, effective disaster management should be used, the remedial measures, यह करनी चाहिये, and every person should know about the safety and precautions, क्यो हमें लेने चाहिये, तो here we finish our chapter, disaster management हम लोग ने यहां पे cover कर लिया, मैंने कुछ आपको stories बताई, बराबर मैंने अपने experience शेर किये, you can also share your experience on our comments, comments में आप लोग उसको share कर सकते हो मेरे साथ, lesson को perfectly, perfectly read करो, बहुत easy lesson है, एक normal lesson जो हम लोग कर सकते हैं, वही उसमें दिया है, अगर आप news विगरे perfectly देखते हो, तो यह lesson को इतना serious लेने की भी जरूरत नहीं है, आप easily उसको solve कर लोगे, okay, तो now here we need to stop, we will meet again next session with new story or new chapter, till then, good day!